ये है डानियल विलेजस 18 साल जेल में पिताए दो होबोसाइड मर्डर्स के आरूप में जो डानियल ने कभी किये ही नहीं थे वेलकम तू कैदी टीवी आईए आज की वीडियो में डानियल और उनके इंट्रेस्टिंग केस के बारे में जानते हैं अलपासो टेकसेस वीडियोस में डानियल को एरेस्ट किया गया था जब वो किवल 16 एर्स के थे अलपासो में एक डिटेक्टिव ने डानियल को 16 एर्स की एज में ही अरेस्ट कर लिया था और उनको काफी brutally मारा and threaten किया जिसकी वज़े से डैनियल ने confession पर sign कर दिया जो कि उन detectives द्वारा ही बनाया गया था शायद ऐसा detective ने case को जल्दी shut down करने के लिए किया था कुछी देर बार डैनियल ने काफी कोशिश करे ये बताने की कि उनको इस confession पर forcefully धमका कर sign कराया गया था लेकिन शायद तब तब काफी देर हो चुकी थी और डैनियल को सजा सुनाई जा चुकी थी जूरी ने डैनियल को केवल उस confession के basis पर ही दोशी करार दे दिया उनको दो होमोसाइड मर्डरस के जुर्म में लाइफ सेंटेंसिंग यानि उमर क्याद की सजा सुनाई गई डैनियल के lawyers ने फिर भी हार नहीं मानी और केस को हाईयर कोट्स में चैलेंज किया 18 साल जेल में मिताने के बाद डैनियल को second trial का मौका मिला कीवल confession के basis पर डैनियल को सजा सुनाना शाय जूरी को ठीक नहीं लगा और बेल पर डैनियल जेल से बाहर आगए जेल से बेल पर बाहर आने के बाद डैनियल ने शादी करी और फिर family भी शुरू करी काफी टाइम और कोशिशों के बाद डैनियल का third and the last trial शुरू हुआ जहां ये decide होना था कि डैनियल अपनी family के साथ वापिस घर जाएंगे या वापिस अपनी बाकी जिदगी जेल डैनियल के लॉयर्स ने उस डिटेक्टिव के सच्चाई कोर्ट में प्रूफ कर दी और ये विद प्रूफ कोर्ट में साबित कर दिया कि डैनियल को जबर्दस्ती उस confession पर sign कराया गया था फाइनली सारे सबूतों और गवाहों को मदे नजर रखते हुए डैनियल को जूरी ने सारे गुनाहों से फ्री कर दिया और डैनियल का reaction आप देख सकते हैं ऐसे ही चिलिक वीडियो के लिए क्यारी टीवी चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं थांक्यो पर वाच्छेंग गुडबाए